Hi everybody, welcome to PSM classes. So today we are going to study about acceleration. Okay, so acceleration क्या होता है? बेसिकली अगर हम एक्सेलरेशन की बात करें तो एक्सेलरेशन हमें बताता है rate of change of velocity. Okay, so अगर और डीपली हम लोग एक्सेलरेशन में जाते हैं तो एक्सेलरेशन जो वर्ड है इसको कैसे डिफाइन किया जा सकता है, ठीक है। क्या एक्सेलरेशन के बिना मोशन पॉसिबल है? क्या हम लोग जो है एक्सेलरेशन को डेली लाइफ में ऑब्जर्व कर सकते हैं? तो अगर देखा जाए तो एक्सेलरेशन जो है वो हमारे हर एक मोमेंट में हमें मिलता है। फॉर एग्जांपल, आप जब कार या साइकिल या बाइक जो है स्टार्ट करते हैं अपने घर से किसी भी प्लेस पर जाने के लिए, तो हम इनिशियली क्या करते हैं, इनिशियली हम जो है अपनी स्पीड को आ, हर टाइम, मतलब बोल सकते हो आपके टाइम के हर एक इंटरवल पर उसको इंक्रीज़ करते हैं, ठीक है। तो इस कंडीशन में आप देखते हो कि पहले सेकंड के लिए आपकी स्पीड कुछ और होती है, सेकंड स्टेप में वो और इंक्रीज़ होती है, थर्ड सेकंड में और इंक्रीमेंट होता है। तो इस टाइप से हम देखते हैं कि धीरे धीरे करके हम जो है एक फाइनल वेलोसिटी अटेन कर लेते हैं, ठीक है। तो ये जो पूरा प्रोसेस है कि जीरो वेलोसिटी से हमने स्टार्ट तो रेस्ट से किया है, स्टार्ट रेस्ट से करके मीन्स जीरो से स्टार्ट करके और किसी एक फाइनल वेलोसिटी तक जाना, ठीक है। और टाइम के हर एक इंटरवल पर क्या हो रहा है, वेलोसिटी हमारी इंक्रीज हो रही है। सो, यही तो एक्सेलरेशन है, ठीक है। अगर आपने ऑब्जर्व किया होगा कि किसी बॉडी को हम जो है किसी बिल्डिंग के टॉप से फेंक देते हैं, थ्रो करते हैं, तो इस कंडीशन में क्या होता है कि इनिशियली जब वो बॉडी जो है अर्थ की तरफ मूव कर रही है, अर्थ की डायरेक्शन में मूव कर रही है, तो हम क्या देखते हैं कि उसकी वेलोसिटी इनिशियली बहुत कम होती है, ठीक है। या आपने उस बॉडी को होल्ड किया हुआ था तो उसकी वेलोसिटी जीरो थी, और जब हमने उसको फ्री किया और वो बॉडी नीचे की ओर आ रही है, तो हम क्या देखते हैं कि उसकी वेलोसिटी जो है वो स्लोली स्लोली इंक्रीज कर रही है। मीन्स टाइम के हर एक इंटरवल पर every second there is a change in the velocity of the object falling from the building. Okay, क्या और टाइप का भी एग्जाम्पल हो सकता है एक्सेलरेशन का? तो बिल्कुल हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, आपने कोई स्टोन लिया और उसको हम स्काई में फेंकते हैं, ठीक है। तो जब आप स्काई में फेंकते हो तो क्या होता है, इनिशियली जब आपने उसको स्काई में थ्रो किया है तो उसकी वेलोसिटी जो है वो क्या होती है, मैक्सिमम होती है जो आप प्रोवाइड कर सकते हो अपनी स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग, ओके। और उसके बाद जब वो अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है, जैसे जैसे वो ऊपर की ओर मूव कर रहा है, तो हम क्या देखते हैं कि एक ऐसा टाइम आता है कि उसकी वेलोसिटी किसी एक फाइनल पॉइंट पे जाके जीरो हो जाती है, ठीक है। किसी एक फाइनल पॉइंट पे जो बॉडी की वेलोसिटी है वो क्या हो जाती है, जीरो, और वहीं से वो बॉडी जो है क्या करने लगती है, कम बैक करने लगती है, ठीक है। और कम बैक करती है तो उसकी वेलोसिटी जो है वो धीरे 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 क्या होगी, फिर से इंक्रीज होगी।
तो ये जो एग्जाम्पल है जिसमें वेलोसिटी में चेंज आ रहा है, ठीक है, टाइम के हर एक इंटरवल पर वेलोसिटी का इंक्रीज होना या डिक्रीज होना, जो ये चेंज है इसी चेंज को हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सेलरेशन बोलते हैं। ओके, एक्सेलरेशन की डेफिनेशन की बात करें तो एक्सेलरेशन को बोला जा सकता है या इसको डिफाइन किया जा सकता है as rate of change of velocity. Okay, rate of change of velocity. Clear है? So according to definition, acceleration can be defined as the rate of change of velocity. या अगर आप सेकंड डेफिनेशन की बात करें तो इसको एक और तरीके से आप डिफाइन कर सकते हैं, it is defined as the change in velocity per unit time. या सेकंड तरीका क्या है, change in velocity per unit time. Okay, so अगर हम लोग एक्सेलरेशन की बात करें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि एक्सेलरेशन जो है वो क्या है, rate of change of velocity है। मीन्स ये डिपेंड कर रहा है किस पर, वेलोसिटी पर। और वेलोसिटी कैसी क्वांटिटी है, वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी है। क्लियर है? सो जैसे वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी है वैसे ही हमारा जो एक्सेलरेशन है वो भी कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है। कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है। It is a vector quantity. So अभी तक हमने ये बात नहीं किया है कि एक्सेलरेशन को, अ, रिप्रेजेंट किससे करते हैं, तो एक्सेलरेशन को स्मॉल ए से रिप्रेजेंट किया जाता है। किससे, स्मॉल ए से। ओके, तो चलिए अभी तक हमने क्या देखा कि एक्सेलरेशन को डिफाइन कर सकते हैं या बोल सकते हैं change in velocity per unit time. Okay, so, uh, assume करते हैं कि let, let at time T zero, ठीक है, हम जीरो से स्टार्ट करते हैं, um, initial velocity, velocity of the object, इसी को क्या बोला जाता है, इनिशियल वेलोसिटी। क्या होती है, यू होती है। और मैं इससे पहले के जो लेक्चर्स है वेलोसिटी से related, average velocity, average speed से रिलेटेड, उसमें ये सब चीज़ें हम क्लियर कर चुके हैं कि at time t equal to zero पे जो हमारी वेलोसिटी होगी वो क्या होगी, इनिशियल वेलोसिटी बोलेंगे उसको हम, क्या बोलेंगे, यू से, ठीक है, डिनोट करेंगे। और, आ, इसी को क्या बोलेंगे, इनिशियल वेलोसिटी। इसी रिस्पेक्ट में t is equal to t, ठीक है, मीन्स जब हमने ऑब्जर्व कर लिया है किसी भी बॉडी को तो टाइम टी पे जो वेलोसिटी ऑफ the object होता है उसको v से रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है, और इसी को क्या बोला जाता है, फाइनल वेलोसिटी। क्लियर है? तो अगर हम चेंज इन वेलोसिटी की बात करते हैं, चेंज इन वेलोसिटी, तो change in velocity delta v equal to क्या होता है, फाइनल माइनस इनिशियल, यही ना होता है, फाइनल माइनस इनिशियल।
ओके, सो ये क्या हो जाएगा, v minus you. और एक्सेलरेशन के लिए हमने क्या डेफिनेशन लिखी है, एक्सेलरेशन के लिए हमने डेफिनेशन लिखी है change in velocity per unit time. So change in velocity क्या था, v minus you और per unit time, so t हो गया। क्लियर है? तो यहाँ से जो है हमें क्या मिला, एक्सेलरेशन का फॉर्मूला मिल गया। ठीक है, टाइम यहाँ पे आप t माइनस जीरो कर सकते हैं, जो आपको बाद में रिड्यूस होकर t ही मिल जाएगा। ठीक है, इसलिए मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, सिंपली t लिखा है। Clear? So formula A equal to क्या है, v minus U by T. अब अगर हम लोग डिस्कस करें तो अगर v की यूनिट की बात करते हैं तो ये होता है मीटर पर सेकेंड, और t क्या होता है, t होता है सेकेंड में। Clear? So A equal to क्या हो जाएगा, A equal to हो जाएगा metre per second into one by second. तो इसकी जो यूनिट होती है ये क्या होती है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, या A equal to metre per second square. दोनों तरीके हैं, आप इस तरीके से भी इसको डिनोट कर सकते हो या इस तरीके से भी डिनोट कर सकते हो। ठीक है, ये हमने एसआई यूनिट की बात की है, तो कौन सी यूनिट, एसआई यूनिट। ओके, और भी अगर हम सीजीएस यूनिट की बात करते हैं तो सीजीएस यूनिट हमारे पास हो जाएगा सेंटीमीटर पर सेकेंड स्क्वायर, या इसी सेम चीज़ को डिनोट कर सकते हैं, बस पावर ऊपर जाएगी तो माइनस टू हो जाती है। या अगर किसी लार्ज स्केल पर हम बात करते हैं तो वो एक्सेलरेशन हमारा क्या हो जाता है, किलोमीटर पर आवर स्क्वायर। ठीक है, किलोमीटर पर आवर स्क्वायर। तो ये भी एक एक्सेलरेशन की ही यूनिट है। हमने तीन यूनिट की बात की, SI unit metre per second square, CGS unit centimetre per second square और kilometre per hour square. Okay, तो यहाँ पे क्वेश्चन अराइज होता है, क्या हो अगर किसी बॉडी की इनिशियल और फाइनल वेलोसिटी सेम हो। एज्यूम करिए कि हम किसी ऐसे ऑब्जेक्ट को ऑब्जर्व कर रहे हैं कि हमने जो है उसको 10 सेकेंड तक ऑब्जर्व किया लेकिन उसकी वेलोसिटी में कोई भी चेंज नहीं आया। फॉर एग्जांपल, इसको केस फर्स्ट में बना देता हूँ। केस फर्स्ट में हम लोग एज्यूम करते हैं if v equal to U हो। V equal to u का मतलब क्या है कि अगर इनिशियल और फाइनल वेलोसिटी किसी ऑब्जेक्ट की सेम हो तो इसमें केस में तो आप देख सकते हैं a equal to क्या होगा, v minus you हमारे पास फॉर्मूला है अपॉन t, और v के प्लेस पे हम u रख सकते हैं तो a equal to हो जाएगा u minus u by t। Okay, so a equal to कितना आएगा, ज़ीरो आएगा। तो यहाँ से हमने क्या देखा कि किसी ऑब्जेक्ट का एक्सेलरेशन तो ज़ीरो हो सकता है लेकिन उसकी वेलोसिटी जो है वो ज़ीरो नहीं होगी। सो, इस एक्सेलरेशन को बोला जाता है zero acceleration. Okay, thanks to all of you, have a nice day.